दोस्तों, फटे कुर्ते में जिस साधारण आदमी को देख रहे हैं वो भारत के तमाम करोड़पतियों में से एक है। और तो और साइकिल पर बैठा ये साधारण इंसान भारत के गवर्नर का गुरु भी रह चुका है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये सब क्या बोल रही हूँ, लेकिन दोस्तों मेरी बातें सोलह आना सच है। शरीर पर साधारण कुर्ता, लंबी लंबी दाढ़ी, साइकिल पर सवार इस व्यक्ति को देखकर आपको ये व्यक्ति एक गरीब तबके का आदमी लग रहा होगा, मगर साधारण सा दिखने वाला ये शख्स कोई आम आदमी नहीं है। दोस्तों, आप इसे आम आदमी समझने की कोशिश भी मत करिएगा, बल्कि ये व्यक्ति करोड़ों की संपत्ति का मालिक है, जो कि पिछले 26 सालों से एक छोटे से गांव में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। जी हाँ, चौंकिए मत, ये बिल्कुल सच है। दोस्तों, दुनिया में ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो दूसरों के लिए अपने जीवन को समर्पित कर देते हैं। इन्हीं लोगों में एक नाम शामिल है Alok Sagar का। Alok Sagar वही व्यक्ति हैं जिन्होंने अपनी luxury life छोड़कर एक simple life जीने की सोची। खैर, अब आपके मन में ये सवाल जरूर चल रहा होगा कि आखिर इस व्यक्ति ने अपनी शान शौकत की लाइफ क्यों छोड़ दी और एक छोटे से गांव में अपना जीवन यापन क्यों कर रहे हैं। तो चलिए देर ना करते हुए Video को शुरू करते हैं और आपको इस शख्स के बारे में बताते हैं। दरअसल साल 1951 में Alok Sagar का जन्म दिल्ली के पटपड़गंज में एक संपन्न शिक्षित परिवार में हुआ था। उनके पिता एक वरिष्ठ आईआरएस अधिकारी थे, जबकि उनकी माता दिल्ली विश्वविद्यालय के मिरांडा हाउस में फिजिक्स की टीचर थी। उनके भाई IIT Delhi में प्रोफेसर हैं। बता दें कि Alok Sagar IIT Delhi से पास आउट हैं और उन्होंने टेक्सास की प्रतिष्ठित ह्यूस्टन विश्वविद्यालय से PhD की है। साल 1980 में Alok Sagar लेक्चरर के रूप में IIT Delhi से जुड़ गए थे और यहीं से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। प्रोफेसर के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने पूर्व आरबीआई गवर्नर Raghuram Rajan को भी IIT Delhi में पढ़ाया था। आईआईटी में शामिल होने के कुछ ही वर्षों बाद वह सामाजिक सेवा समूहों के संपर्क में आए और उनके काम से बहुत ज्यादा प्रेरित हुए और साल 1982 में Alok Sagar ने प्रतिष्ठित IIT Delhi में अपनी नौकरी को छोड़ दिया था, जिसके बाद से वह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के कोचामू गांव में गरीब आदिवासी समुदाय के लिए काम करना शुरू कर दिया। वो भी एक ऐसी जगह जहां कोई बिजली, कोई सड़क बिल्कुल नहीं थी। अलबत्ता वहां 750 आदिवासी निवास करते थे। आदिवासियों के साथ रहते रहते Alok Sagar ने आदिवासियों की स्थानीय बोली सीखी और उनके जीवन के तरीके को अपनाया। बता दें कि Alok Sagar 78 अलग-अलग भाषा में पारंगत हैं और आसानी से विलुप्त हो चुकी अन्य भाषाओं में आदिवासियों से बात कर लेते हैं। वो कहते हैं कि इस पूरे धरती पर केवल आदिवासी ही हैं जो प्रकृति से सच्चा जुड़ाव रखते हैं, उसके प्रति श्रद्धा रखते हैं। Alok Sagar भौरा तहसील के गांव कोचामऊ में छोटी सी झोपड़ी बनाकर रहते हैं, जैसे आदिवासी रहते हैं। वहां रहकर वो आदिवासी बच्चों को पढ़ाते हैं, उन्हें शिक्षा देते हैं। प्रॉपर्टी के नाम पर अगर बात की जाए तो प्रॉपर्टी के नाम पर professor alok sagar के पास केवल तीन कुर्ता और एक साइकिल ही है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि Alok Sagar ने कभी भी अपने बारे में किसी को भी नहीं बताया, लेकिन जब एक बार उनके गांव में चुनाव आयोग के लोग पहुंचे तो उन्हें Alok Sagar पर कुछ संदेह हुआ। इसके बाद से इंटेलिजेंस टीम ने उनके बारे में पता करना शुरू किया और उनसे पूछताछ किया। तब Alok Sagar ने अपनी डिग्री और अपने बारे में इंटेलिजेंस टीम से जुड़े लोगों को बताया। जब उन्होंने ये सारी चीजें बताई तो वहां मौजूद सभी लोग अचंभित रह गए थे। Alok Sagar हमेशा से ही आदिवासियों के हक की लड़ाई लड़ते रहे। वो हमेशा से आदिवासियों के अधिकारों के लिए मांग भी उठाते रहे। सोचने वाली बात यह है दोस्तों कि प्रोफेसर सागर के नाम पर दिल्ली में करोड़ों की संपत्ति है, मगर फिर भी प्रोफेसर सागर ने अपना जीवन आदिवासियों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया और वर्तमान समय में आदिवासियों के साथ वह सरल जीवन जी रहे हैं। और तो और आदिवासियों की तरह घास फूस की झोपड़ी में रहते हैं। जैसे आदिवासी अपना खाना खाते हैं वैसे वो भी खाना खाते हैं। यात्रा करने के लिए वो एक साइकिल का इस्तेमाल करते हैं और साइकिल के इस्तेमाल करने का उनका सिर्फ ये मकसद है कि इस प्रकृति को किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं पहुंचे। वो कई भाषाएं जानते हैं और आदिवासियों से उन्हीं भाषाओं में संवाद करते हैं। बासठ साल के Alok Sagar का मानना है कि देश की सेवा करने का सही तरीका जमीनी स्तर पर काम करना है। उन्होंने कहा कि भारतीय नागरिक कई गंभीर समस्याओं का सामना भी कर रहे हैं, लेकिन लोग उनकी मदद करने के इच्छुक नहीं हैं। और तो और वे अपनी डिग्री दिखाकर अपनी बुद्धिमत्ता साबित करने से अधिक विश्वास करते हैं। दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि जहां आज के समय में लोग थोड़ा सा भी नेक कार्य करते हैं तो उसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर साझा कर देते हैं, मगर Alok Sagar एक ऐसे समाज सेवी हैं जिन्होंने सालों तक अपनी पहचान को छुपाई और अपना सारा जीवन आदिवासी लोगों के अधिकार के लिए समर्पित कर दिया। फिलहाल आप Alok Sagar को कितना जानते हैं, उनके बारे में क्या आपको पहले से पता था या नहीं पता था, आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही Alok Sagar से जुड़े इस काम को आप कितना अप्रिशिएट करते हैं ये भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम शिखा है और आप medialand network देख रहे थे। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।